हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं doctor Komal Behl, welcome to my YouTube channel Shri Ayurveda. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, Shri Ayurveda यूट्यूब चैनल अपने Ayurvedic students and BMS doctors, MD doctors की हेल्प और गाइडेंस के लिए बना है। तो इसलिए जितने भी Ayurvedic COMPETITIVE EXAMS हैं, ठीक है, उसके लिए हम लोग जो है फिर से क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं free of cost on our YouTube channel. और आज हम स्टार्ट करेंगे पैथोलॉजी, जिसमें हम आपको मेन वायरसेस बताएंगे, कौन से डिजीज़ में कौन सा वायरस होता है, क्योंकि इसमें से हर साल क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। तो 15 ऐसे मेन, अ, <clears throat> मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हम याद करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मेन जो, अ, वायरसेस हैं इन पैथोलॉजी, वो हम देखते हैं। टोटल इसमें 15 पॉइंट्स हैं जो कि आपको अच्छे से याद करने हैं। हम बहुत ज़्यादा पॉइंट्स नहीं कराएंगे क्लास में, नहीं तो वो याद नहीं होते हैं। तो स्मॉल पॉक्स में है variola virus, variola virus. Second is chicken pox, chicken pox में आपका आ जाता है वेरीसेला वायरस, ठीक है। And third is influenza, influenza में आ जाता है ऑर्थोमिक्सो वायरस, ठीक है, ऑर्थोमिक्सो वायरस होता है इन्फ्लुएंजा में। Fourth is common cold, common cold में आपका आता है राइनो वायरस। फिर फिफ्थ इज मीजल्स, मीजल में आता है पैरामिक्सो वायरस। सिक्स्थ आ जाता है मम्प्स, मम्प्स में दोस्तों मम्प्स वायरस होता है, ठीक है। एंड रेबीज़, कई बार क्वेश्चन आ चुका है, इसमें होता है rhabdo virus, rhabdo virus. And next is dengue, dengue में होता है अर्बो वायरस, कई बार क्वेश्चन आ चुका है। हर्पीस में होता है हर्पीस वायरस, ठीक है। एंड फिर एड्स में होता है एच आई वी। फिर उसके बाद होता है पोलियो माइलाइटिस में कौन सा वायरस होता है, एंटीरो वायरस। फिर उसके बाद नेक्स्ट है कि जो, अ, डर्मेटोट्रॉफिक वायरस होते हैं जो स्किन पे अफेक्ट करते हैं मेनली, वो है स्मॉल पॉक्स एंड मीजल्स। फिर, अ, नेक्स्ट इज न्यूरोट्रॉफिक वायरस कौन से होते हैं जो नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट करते हैं, इसमें एक तो आ जाता है पोलियोमाइलाइटिस, ठीक है, और दूसरा आ जाता है हाइड्रोफोबिया, ठीक है, जो रेबीज़ का वायरस होता है। फिर उसके बाद न्यूमोट्रॉपिक वायरस कौन से होते हैं, न्यूमोट्रॉपिक में आपका आ जाता है pneumonia and influenza. Last point इसमें है कि जो, अ, वायरस होते हैं, ठीक है, वायरोट्रॉपिक, तो उसमें वेरिसोट्रॉपिक, तो ये है येलो फीवर एंड हेपेटाइटिस। तो दोस्तों ये थे 15 पॉइंट्स। हम स्टेप बाय स्टेप आपको धीरे धीरे सारी पैथोलॉजी जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट पार्ट है वो याद कराएंगे, ताकि आपके जो मॉडर्न मेडिसिन के क्वेश्चंस हैं वो ना छूटें। एंड, अ, डेली क्लास में 15 से 20 पॉइंट हम याद कराएंगे ताकि आपको लर्न करना डेली ईजी लगे एंड ईजिली आप कम से कम आधा घंटा इन पॉइंट्स को लर्न करने के लिए निकाल पाएँ। धन्यवाद।